हावरू फिक्स सैमसंग M51 आटो रोटेट नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तेकिर आज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस में आटो रोटेट स्क्र को आप यहाँ पर और उसके बाद भी दोस्तों आप अपने मुबाइल को रोटेट करने की कुशिश कर रहे हैं काम नहीं कर रहे हैं अगर दोस्तों ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम है आपकी डिवाइस में तो आप दोस्तों इस वीडियो को आन तक जरू देखेगा मैं आपको इसका solution बताऊंगा उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो यहां पर problem आ रहा है fix हो जाएगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप online पेसा क सामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर अगर आटो रोटेट काम नह होगे जाते हैं तो ठीके अगर रिश्टार्ट करने के बाद भी दोस्तों अगर सेम प्रॉब्लम है तो आपको दोस्तों नेक्स्ट सॉलुशन करना होगा तो next solution पे दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है तो आप दोस्तों अपने recent बटन पे क्लिक करें recent बटन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों जितने भी आपकी applications on है उनको आप close कीजिए क्योंकि दोस्तों कभी कबर क्या होते हैं हमारे device में जो जायरो होते हैं वो लोग हो जाते हैं तो उसके वज़े से दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम आते हैं तो आप अपने recent apps को off कर दीजिए ठीक है सारे के सारे recent apps close कीजिए close करने के बाद दोस्तों दुबारा से recheck करके देखे कि आपका problem soft हो आए या नहीं हो आए अगर solve हो जाता है तो ठीक है अगर उसके बाद भी दोस्तों problem आ रहा है तो आप जाए दोस्तों आपने mobile के setting पर scroll down करते हुए दोस्तों जाए general management के option पर end and reset option select कीजिए और reset all setting पर जाके reset setting पर click कीजिए अपना pattern यहाँ पर बढ़ दीजे pattern password जो भी आपने set किया हुआ screen lock पे उसको add करने के बाद सारे setting reset हो जाएगा तो अभी दोस्तों आपको क्या करना है on कीजिए अपना portrait mode को यानि कि auto rotate on करने के बाद दोस्तों दुबारा से check करके देखे solve हो जागा आपका problem ठीक है अगर दुबारा से problem आ जाते तो simply जाये software update में जाके software को update कर लिजे जैसे ही दोस्तों आपका software update होगा आपका problem भी उसी वक्त fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से दोस्तों आप auto rotate के इस problem को यहाँ पर fix कर सकते है अमीद करते दोस्तों वीडियो आपको पसेने होगा thanks for watching